किसी भी लड़का या लड़की की शादी नहीं हो रही है, शादी की उम्र निकलती जा रही है, जहां कहीं पर भी शादी के रिश्ते के लिए बात चलाई जाती है, अंतोगत्वा ब्रेक हो जाती है, शादी का रिश्ता पक्का नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में एक ऐसा पावरफुल चमत्कारी उपाय बता रहा हूं जो बड़े से बड़े शादी बंधन को, विवाह बंधन को तत्काल खोल देगा, शीघ्र विवाह होने का, जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने का अवश्य योग बना देगा। इस उपाय को किसी भी गुरुवार के दिन संपन्न करना होगा। इस उपाय को जिस किसी भी लड़का या लड़की की शादी नहीं हो रही है वह स्वयं अपने लिए संपन्न कर सकते हैं, नहीं तो माता पिता अपने बेटा या बेटी के शीघ्र विवाह के लिए, जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए किसी भी गुरुवार के दिन इस चमत्कारी उपाय को जरूर संपन्न करना है। किस प्रकार से यह उपाय संपन्न करना होगा, जानकारी देने से पूर्व बता दूं, जो लोग पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और विशेषतः मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां हमेशा पाना चाहते हैं, जैसे आपकी शादी कब कहां कैसे होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए दूसरे कौन से चमत्कारी उपाय कर सकते हैं, ऐसी शास्त्र सम्मत जानकारियां हमेशा पाने के लिए आज ही जरूर सब्सक्राइब करें हमारा jyotish guruji YouTube channel. Subscribe करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। कोई भी मेरा नया वीडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, आप आसानी से मेरे वीडियो देख सकते हैं, हमेशा निरंतर आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए प्रिय दर्शकों, विषय पर चलते हैं। जब किसी भी लड़का या लड़की की शादी विवाह के योग्य उम्र हो जाए, माता पिता के द्वारा शादी के रिश्ते के लिए बार बार प्रयास किया जा रहा है लेकिन कहीं पर भी बात नहीं बन रही हो, तो ऐसी स्थिति में किसी भी गुरुवार के दिन प्रातः सुबह जल्दी उठें, ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, साढ़े पांच छह बजे के आसपास उठें, शौच आदि से निवृत्त होकर के स्नान करके सबसे पहला कार्य करना है घर के पूजा स्थान में एक घी का दीप प्रज्वलित करके आपके मंदिर में विराजित जो भी देव शक्तियां हैं उनसे अपनी मनोकामना पूर्ण होने के लिए बारंबार प्रार्थना करें। आपके मंदिर में जो भी देव शक्तियां विराजमान हैं उनके चरणों में जो शीघ्र विवाह की, जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने की अर्जी है वह आपको रखनी है। बारंबार सच्ची श्रद्धा से, समर्पणता से, पूर्ण भाव से जो आपका मनोभाव है वो आपके घर के पूजा स्थान के समक्ष आपको प्रार्थना कर लेनी है। उसके पश्चात यह विशेष प्रयोग आपका प्रारंभ होता है। आपको आसन पर बैठ जाना है आपके घर के पूजा स्थान के सामने ही। सामने कोई पात्र रख लीजिए, उसमें एक पीले रंग का कपड़ा आपको बिछा लेना है। पहले से यूज किया हुआ नहीं होना चाहिए, नवीन वस्त्र होना चाहिए। आसन पर बैठें, सामने कोई पात्र रखें, उसमें पीले रंग का कपड़ा आप बिछा लें और उस कपड़े के अंदर सात हल्दी की गांठ, सात पीली कोड़ी, सात गोमती चक्र, ये गोमती चक्र और पीली कोड़ी जो पूजा पाठ की सामग्री रखते हैं, ऐसी दुकान पर आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। सात हल्दी की गांठ, सात पीली कोड़ी और सात गोमती चक्कर अपने सामने जो पीला कपड़ा आपने बिछाया उसके अंदर रख दीजिए। अब इन सामग्रियों के ऊपर गंगा जल का आपको छींटा मारना है। उसके बाद पीले चंदन का छींटा मार देना है। जो सात हल्दी की गांठ है, सात गोमती चक्र है, पीली कोड़ी है, उन पर पीले चंदन का छींटा मार दें। और उसके बाद लक्ष्मी नारायण भगवान से माता पिता कर रहे हैं तो अपने बेटा या बेटी के शीघ्र विवाह के लिए कामना करें, और लड़का लड़की स्वयं कर रहे हैं तो लक्ष्मी नारायण भगवान से कामना करें कि मेरी कुंडली में किसी भी प्रकार का पितृ दोष, नजर दोष, ग्रह दोष, शनि दोष, राहु दोष, मंगल दोष, किसी भी प्रकार से मेरी कुंडली का विवाह स्थान पीड़ित है तो उससे मुझे मुक्ति मिले। किसी भी प्रकार का जो ग्रह दोष जो मेरे विवाह को ग्रहण लगाता है, वह ग्रहण, वह बंधन दोष से मुझे मुक्ति मिले, शीघ्र विवाह का योग बन जाए। हे प्रभु ऐसी कृपा करें। ध्यान रखें, पूजा पाठ का कोई भी प्रयोग, कोई भी उपाय, उसमें जितनी सच्ची तन्मयता, श्रद्धा, समर्पणता, भावनात्मक स्थिति आपकी जितनी ज्यादा अच्छी फ्रिक्वेंसी पे होगी, परिणाम उसके अनुरूप आपको बहुत जल्दी मिलेगा। तो पूर्ण भाव से, श्रद्धा से प्रार्थना करने के बाद आपको एक धूप बत्ती या अगरबत्ती जला करके सात बार जो पीले कपड़े में आपने हल्दी की गांठ, पीली कोड़ी, गोमती चक्र रखे, उसके ऊपर सात बार आपको धूप ऐसे घुमा देनी है। उसके पश्चात वहीं आसन पर बैठ करके आपको इस मंत्र का जप कर देना है। ध्यान रखें, लड़कों के लिए किया जा रहा है तो शुक्र के बीज मंत्र का जप करना है, और लड़कियों के लिए किया जा रहा है तो देवगुरु बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप करना है। शुक्र का बीज मंत्र इस प्रकार से है, ओम सुम शुक्राय नमः। और देवगुरु बृहस्पति का बीज मंत्र इस प्रकार से है, ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः। स्क्रीन पर यह मंत्र आपको दिखाई दे रहे होंगे। लड़कों के लिए शुक्र के बीज मंत्र का और लड़कियों के लिए बृहस्पति के बीज मंत्र की तीन तीन माला कर देनी है। ध्यान रखें, माला कोई भी हो सकती है, माला नहीं हो तो हाथों की उंगलियों पे काउंट करके कर लें। एक माला में 108 काउंटिंग होती है, तो आपको तीन माला लड़कों के लिए शुक्र मंत्र की और लड़कियों के लिए गुरु मंत्र की कर देनी है। और जब तीन माला संपन्न हो जाती है, उसके पश्चात जो आपने पीले कपड़े में हल्दी की गांठ रखी है, पीली कोड़ी रखी है, गोमती चक्र रखा है, उसको आप एक पोटली बना लीजिए, बांध दीजिए उसको उस पीले कपड़े में। और जिस किसी भी लड़का या लड़की की शादी नहीं हो रही है, विवाह नहीं हो रहा है, वो जिस कक्ष में सोते हैं, उनके शयन कक्ष में जिस दिशा में वो सिर करके सोते हैं, उस दिशा में बिस्तर के नीचे आप इस पीली पोटली को रख दीजिए। यह प्रयोग किसी भी गुरुवार को करेंगे तो आप देखेंगे कि जिस लड़का या लड़की का विवाह नहीं हो रहा है उसका विवाह योग जागृत हो जाएगा, उसका शादी का योग एक्टिवेट हो जाएगा और आप देखेंगे कुछ ही दिनों में विवाह के लिए मन के अनुरूप प्रस्ताव आना प्रारंभ हो जाएगा और बहुत जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने का योग बन जाएगा। देखिए प्रिय दर्शकों, शीघ्र विवाह के लिए, जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए विविध प्रकार के नियम हैं, विविध प्रकार के उपाय हैं, प्रयोग विधि हैं, लेकिन कोई उपाय किसके लिए काम करता है, कोई उपाय किसके लिए काम करता है, इसलिए सबसे सटीक और बेहतर तरीका है, वैसे मैं साधारणतः आपके समक्ष हमेशा उपस्थित रहता हूं जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के उपाय लेकर के, उन उपायों का आप लगातार पालन करते रहें। आप देखें कोई भी ऐसा उपाय होगा जो तुरंत आपकी कुंडली की ग्रह दशाओं के हिसाब से आपके ऊपर तत्काल काम करेगा। यदि आपके बार-बार उपाय करने के बाद भी सफलता ना मिले तो ऐसी स्थिति में फिर आप अपनी कुंडली किसी अच्छे ज्योतिषी से प्रॉपर कैलकुलेट करा लीजिए, ताकि एक प्रॉपर पता चल सके कि कुंडली में ग्रह स्थिति, ग्रह नक्षत्र की गति क्या है। क्योंकि हर व्यक्ति के ग्रह नक्षत्र की स्थिति, ग्रह योग, विवाह योग की स्थिति कब कैसे होगा अलग-अलग प्रकार से होती है। तो आपके बार-बार उपाय करने के बाद भी बात ना बने तो उस कंडीशन में किसी अच्छे ज्योतिषी से अपनी कुंडली का प्रॉपर विश्लेषण आप जरूर करें और कुंडली के अकॉर्डिंग उपाय करेंगे तो निश्चित रूपेण शीघ्र विवाह का मंगलकारी योग जरूर बन जाएगा। एक छोटा सा मेरा जरूर आप सभी प्रिय दर्शकों से निवेदन रहेगा, प्लीज इस विडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर करिए ताकि दूसरे लोग भी इस चमत्कारी उपाय का लाभ प्राप्त कर सकें। मेरे द्वारा अपनी जन्म पत्रिका का सटीक ज्योतिष विश्लेषण करवाने के लिए जो स्क्रीन पर नंबर दिया है आप मुझे यहां पे संपर्क कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। अपने आप से खुद से ही जानना चाहते हैं शादी कब कहां कैसे होगी, तो इस विडियो को देखने के बाद एक बार jyotish guruji यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट जाके आप जरूर चेक करिएगा, वहां से लाखों लोग लाभान्वित हो चुके हैं, आपको भी निश्चित रूपेण लाभ प्राप्त होगा। तो आज के लिए इतना ही था, देखते रहिएगा आप हमारा jyotish guruji यूट्यूब चैनल।